नमस्कार दोस्तों, अभी कुछ समय पहले आप सबको याद होगा दोस्तों कि मीटू मूवमेंट चला था, जिसमें कई लड़कियों ने जो है इस अभियान के तहत मेल मेंबर्स पर आरोप लगाया था कि उन्हें फिजिकली हैरेस किया गया है। Anurag Kashyap पर भी एक आरोप लगा था, उसमें एक लड़की ने जो है यौन शोषण का आरोप लगाया था, लेकिन इसके बावजूद Tapsee Pannu ने अनुराग का साथ नहीं छोड़ा, उल्टा बलात्कार के आरोपी अनुराग को ही सपोर्ट किया। सबको लगता था कि ये दोस्त हैं इसलिए जो है एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, लेकिन किसी को भी ये समझ नहीं आया कि आखिर में इसकी असल वजह क्या है। अब उसका कारण समझ आया है कि क्यों तापसी अनुराग को इतना ज़्यादा सपोर्ट करती है और क्यों अनुराग जो है तापसी जैसी थर्ड क्लास एक्ट्रेस के साथ में इतनी ज़्यादा फिल्में बनाता है। काफ़ी लोगों को अभी तक ये नहीं पता होगा कि तापसी और अनुराग के ठिकानों पर आखिर छापेमारी क्यों हुई। दरअसल 2010 में एक प्रोडक्शन कंपनी बनाई गई थी जिसका नाम था फैंटम फिल्म्स। इस कंपनी के फाउंडर थे Anurag Kashyap, विक्रमादित्य मोटवानी, मधु मंटेना और विकास बहल। 2015 में रिलायंस ने इस कंपनी की 50% हिस्सेदारी खरीद ली थी, यानी ये कंपनी जो थी फायदे में जा रही थी और इसकी जो 50% हिस्सेदारी थी वो रिलायंस ने अपनी तरफ कर ली थी। बावजूद इसके 2018 में इस कंपनी को बंद कर दिया जाता है। इसके मालिकों ने अलग-अलग प्रोडक्शन हाउस खोल लिया था ताकि इस कंपनी को पूरी तरह से बंद किया जा सके, इसको भुलाया जा सके। हालांकि वो जो फैंटम कंपनी थी, फैंटम फिल्म्स जो था, उसके अंदर जो 4 5 6 7 मूवी बनाई गई थी वो सारी की सारी सफल फिल्में थी, उनसे पैसा कमाया गया था, लेकिन बावजूद इसके इस प्रोडक्शन हाउस को बंद कर दिया गया। इस फैंटम कंपनी में जो पैसा लगा के फिल्में बनाई या उन फिल्मों से जो कमाई हुई, उनका कुछ भी कहीं पर कोई हिसाब नहीं रखा गया। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की छानबीन में कई बातें सामने आई है। रेड में अब तक 350 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी और 300 करोड़ रुपए की हेराफेरी सामने आई है, यानी टोटल 650 करोड़ रुपए की गड़बड़। लोग जीवन भर में 1 करोड़ रुपए नहीं कमा पाते हैं और ये थर्ड क्लास एक्ट्रेस और फटीचर डायरेक्टर 650 करोड़ रुपए का गबन करके सरकार को गालियां दे रहा है और सरकार को भ्रष्ट बता रहा है। जिस 300 करोड़ रुपए की हेराफेरी अभी तक सामने आई है वो सिर्फ पहले दिन की रेड में सामने आई है और ये 300 करोड़ रुपए हवाला का पैसा था, यानी काला धन था जो फिल्मों में लगाया गया था। इसी कंपनी से Tapsee Pannu को 5 करोड़ रुपए की नगद यानी कैश में दिए गए थे। इस प्रोडक्शन हाउस के बंद होने के बाद में Anurag Kashyap ने 16 करोड़ रुपए का एक घर खरीदा है। Tapsee Pannu ने अपने घर का इंटीरियर डिजाइन कराया है, यानी इस काले धन से खुल के अय्याशी की जा रही है, उन्हें खर्च किया जा रहा है ताकि काले धन को व्हाइट मनी में कन्वर्ट किया जा सके।
इस छापेमारी में सात लॉकर का भी पता चला है, जिन्हें आईटी डिपार्टमेंट ने सीज कर दिया है। 20 करोड़ रुपए के फर्जी बिल मिले हैं। यानी छापेमारी में कोई भी गड़बड़ करोड़ों रुपए से कम नीचे मिल ही नहीं रही है। Tapsee Pannu और अनुराग की तरफ से अब तक कोई भी बयान नहीं आया है। वैसे इनकी तरफ से बयान आएगा भी नहीं, और जब आएगा तो वो उल्टा सरकार को ही गालियां देंगे बजाय अपनी गलती मानने के। भ्रष्टाचार कर करके ये लोग अरबपति बन जाते हैं, फिर देश विरोधी बातें करते हैं। या ये भी हो सकता है कि ये सारा पैसा ही देश विरोधी ताकतों से आया हो, देश विरोधी लोगों से आया हो, जो हवाला के जरिए आया होगा और ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के लिए आया होगा। दिल्ली में दंगे हुए हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जो पिछले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा नोटिस की गई थी। वो पैसा कहाँ से आया था? क्या ये पैसा दिल्ली दंगों में भेजा गया था, या इस पैसे का जो लेन देन हुआ था वो किसी ऐसी एक्टिविटी में हुआ है जो देश विरोधी है? ये एक अहम मुद्दा है दोस्तों। सरकार को ऐसे लोगों को तुरंत गिरफ्तार करना चाहिए, उनसे पूछताछ करनी चाहिए ताकि भ्रष्टाचार पर लगाम लगाई जा सके। एक गरीब आदमी की पूरी ज़िंदगी दो वक्त की रोटी का इंतजाम करते करते गुजर जाती है और ये लोग भ्रष्टाचार से उसी गरीब का हक खा जाते हैं। आपको क्या लगता है दोस्तों, ऐसे करप्ट लोगों को क्या सज़ा मिलनी चाहिए? अपनी राय ज़रूर देना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।